श्रीहरिकोटा।
आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Yeh Desh hai hamara, और इस बार हमारी चर्चा का मुद्दा है क्या सनातन का ये अमृतकाल है?
कि हिंदुत्व और सनातन का कोई मेल नहीं है।
हिंदू और हिंदुत्व एक है।
नहीं।
अच्छा, फल और उसका रस अलग हो सकता है, बताइए।
नहीं, उसका जवाब दे रहा हूं।
सूर्य और उसकी रोशनी अलग हो सकती है क्या? नहीं हो सकती।
चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, सबके साथ समान बर्ताव किया जाए।
देखिए,
नहीं हो रहा है।
हिंदुस्तान की संस्कृति तो ये है कि एक ही घाट पर शेर और बकरी पानी पिए।
अभी भी बकरी घुर्रा रही है, किस लिए? बोले तुम्हें राम मंदिर मिल गया है, लेकिन अभी मथुरा की बात मत करना।
जब से बकरी वाले शेर अब शेर हो गए हैं। चमक चलत रामचंद्र हालत लंकनी।
जी जी जी।
आप देख रहे हैं Yeh Desh hai hamara Amish Devgan के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Yeh Desh hai hamara. 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी छठी बार महादेव के महाधाम केदारनाथ पहुंचे। इसके बाद बद्रीनाथ में भगवान बद्री विशाल के दर्शन किए। लेकिन मुद्दा सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा का नहीं है। काशी से लेकर केदारनाथ तक, उज्जैन से लेकर सोमनाथ तक, बद्रीनाथ से लेकर अयोध्या तक मोदी सरकार के दौर में सनातन आस्था का हर केंद्र पहले से ज्यादा दिव्य और भव्य होता जा रहा है। लेकिन इस रंग में कांग्रेस के बड़े नेता शिवराज पाटिल ने भंग डालने की पूरी कोशिश की। शिवराज पाटिल ने भगवान श्री कृष्ण के गीता ज्ञान की तुलना जिहाद से कर डाली। भगवा आतंकवाद की थ्योरी के बाद शायद सनातन आस्था पर सबसे बड़ा कुठाराघात माना जाएगा। सवाल है कि सनातन आस्था की चमक से कौन इस समय परेशान है। सवाल यह भी है कि वाकई नरेंद्र मोदी सरकार का कार्यकाल सनातन आस्था का अमृतकाल साबित हो रहा है। आज इसी मुद्दे पर जनता के बीच होगा, मेहमानों के बीच होगा सबसे बड़ा संवाद।
शुक्रवार को महादेव की महाधाम केदारनाथ और भगवान विष्णु के दिव्य धाम बद्रीनाथ में पीएम मोदी ने पूजा अर्चना के साथ कई विकास कार्यों को हरी झंडी दिखाई।
बाबा केदार और बद्री विशाल जी के दर्शन करके, उनके आशीर्वाद प्राप्त करके जीवन धन्य हो गया, मन प्रसन्न हो गया।
सिर्फ मोदी की आस्था नहीं, आस्था के इन केंद्रों को भी देख लीजिए। ये पांच तस्वीरें सनातन के नए सूर्योदय की सबसे बड़ी गवाही दे रही हैं। केदारनाथ, बद्रीनाथ से लेकर काशी धाम, महाकाल लोक और अयोध्या में रामलला के भव्य मंदिर निर्माण तक सनातन आस्था के सभी प्रतीक स्थल अब सबसे ज्यादा दिव्य, पहले से ज्यादा भव्य हो चुके हैं। 2014 में मोदी सरकार आने के बाद 856 करोड़ की लागत से महाकाल लोक, 400 करोड़ की लागत से श्री केदारनाथ धाम का कायाकल्प, 900 करोड़ की लागत से दिव्य काशी धाम तैयार और साथ ही सोमनाथ में भी कई प्रोजेक्ट की शुरुआत हो गई। लेकिन धर्म कर्म में भी विपक्ष को राजनीति दिख गई।
मुल्क जो है अब हिंदू राष्ट्र के रास्ते पर जा रहा है।
सवाल ये कि एक तरफ सनातन आस्था का सूर्योदय हो रहा है, दूसरी ओर कुछ ताकतें गलत बयानी कर झूठा प्रोपेगेंडा फैला रही हैं। क्या सनातन आस्था के अमृत काल का फायदा सिर्फ एक वर्ग को मिलेगा? इस विकास का फायदा सीधे अर्थव्यवस्था से नहीं जुड़ता।
तो स्वागत है आपका सनातन आस्था के सबसे बड़े अमृत काल में, और हमारे साथ जनता जनार्दन है, जोरदार तालियां आपके लिए। मेरे साथ कई मेरे साथ कई धर्मगुरु भी हैं, उनका भी अभिनंदन है। मेरे साथ मौजूद है देवकीनंदन ठाकुर जी, जोरदार तालियों के साथ अभिवादन करिए देवकीनंदन ठाकुर का। मेरे साथ मौजूद है स्वामी ऋत्वेश्वर जी महाराज, जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी, प्रखर वक्ता, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन करिए। मौलाना साजिद रशीदी, जाने माने मुस्लिम धर्मगुरु, जोरदार अभिनंदन उनका है। मेरे साथ मौजूद है शादाब चौहान, नेता पीस पार्टी के, उनका अभिनंदन है। जुनैद हारिस, मुस्लिम स्कॉलर, उनका अभिनंदन है। और जोरदार तालियां देश की जनता के लिए, देश की जनता जनार्दन के लिए। क्या सनातन आस्था का यह अमृतकाल है, यह आज का सबसे बड़ा संवाद है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि पूरे इस्तकबाल के साथ, मान सम्मान के साथ इस चर्चा को आज हम शुरू करेंगे। और मैं शुरुआत में 50-50 सेकंड सबको दूंगा अपने बात को रखने के लिए। 2014 से शुरुआत देवकीनंदन ठाकुर जी आपसे करता हूं। साल 2014 से ऐसा माना जा रहा है कि देश के अंदर सनातन आस्था का यह अमृत काल जो शुरू हुआ, वो लगातार चल रहा है और इसके पीछे विरोधी कहते हैं कि नरेंद्र मोदी हैं, जो पक्ष वाले कहते हैं नरेंद्र मोदी हैं। बताइए है क्या?
नरेंद्र मोदी है, सिर्फ नरेंद्र मोदी। रीजन, यथा राजा तथा प्रजा। जिस देश का राजा जैसा होगा वैसी ही प्रजा होगी। अगर राजा मदिरा पान करके अपने कक्ष में पड़ा रहेगा तो प्रजा भी उसका पालन ही करेगी। राजा अगर केदारनाथ जाएगा, राजा अगर काशी विश्वनाथ जाएगा, राजा अगर अयोध्या जाएगा, राजा अगर काल महाकाल जाएगा, तो प्रजा के मन में भी होगा कि हम लोग अपने संस्कार, अपनी संस्कृति का सम्मान करें, उसका आदर करें। जब हमारा राजा कर सकता है तो प्रजा को भी उसका पालन, और यही अमृतकाल है। जब प्रजा मदिरालय छोड़कर मंदिर जाने लग जाएगी वो अमृतकाल है। जब हम बच्चे अपने माँ बाप के चरण धोने लग जाएंगे ये अमृतकाल है।
जी
और अपने बच्चों को उस दिशा को दिखा देना ये अमृतकाल है।
शादाब चौहान, आपको देता हूं मैं 50 सेकेंड। उन्होंने अपने 50 सेकेंड का इस्तेमाल किया, आप भी करिए अपने 50 सेकेंड का इस्तेमाल। मेरा दो टूक सवाल है, अयोध्या में दिए तो 70 साल पहले भी लगाए जा सकते थे, लेकिन अब ये दौर ही क्यों आना पड़ा जिसमें मोदी और योगी चाहिए थे?
सनातन का अमृतकाल वो नहीं हो सकता जहां बेटियों की इज्जत लूट ली जाए और उनको बचाने के लिए सरकारें शामिल हो जाएं। अमृतकाल वो नहीं हो सकता जहां मानव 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 में जाति धर्म का भेदभाव होकर उनके साथ अत्याचार होता हो। मानव का वो अमृतकाल नहीं हो सकता जहां लोग बेरोजगार हों, महिलाएं असुरक्षित हों, देश अमेरिका और चाइना के सामने टकराता ना हो। वो अमृतकाल हो नहीं सकता जहां अत्याचार होता हो। मैं तो ये कहूंगा कि ये हिंदुत्व का अमृतकाल हो सकता है, सनातन का अमृतकाल नहीं। सनातन में न्याय है, संघर्ष है, शांति है, बलिदान है, त्याग है। डरना नहीं, झगड़ना नहीं, अपराध नहीं, अत्याचार नहीं। हाँ, इतना जरूर है कि मुसलमानों का, दलितों का और महिलाओं का ये आपातकाल है। और मैं मानता हूं कि अगर आज मर्यादा पुरुष श्री राम बजाहिर हमारे बीच होते तो आज ऐसे रावण रूपी लोगों से युद्ध करते जो लोग आज अत्याचार कर रहे हैं।
सुधांशु त्रिवेदी, ये सवाल मैं आपसे भी पूछता हूं। मान लिया रामलला का जो मंदिर था उस पर विवाद था, बाबरी मस्जिद का विवादित ढांचा था जिसको लेकर कोर्ट में मामला था, लेकिन दियों को जलाने के लिए तो कोई विवाद नहीं था। सत्तर साल पहले से ये दिए जलाए जा सकते थे, सत्तर साल क्यों, चालीस साल पहले कोई दिए जला सकता था, तीस साल पहले कोई दिए जला सकता था, उसके लिए तो कोई कोर्ट का अप्रूवल नहीं चाहिए होता।
उससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात मैं कहना चाहूंगा, दीपावली का पर्व होता है कार्तिक मास की अमावस्या को, जो सबसे घनी रात होती है। क्यों? सूर्य तुला राशि पे होता है और अर्थ से फारदेस्ट डिस्टेंस पे होता है, सबसे अधिक दूरी पे होता है, इसलिए वो रात सबसे गहरी होती है। और उस रात को चुनौती देने के लिए सनातन का वह उद्घोष जो वेदों का है, असतो मा सदगमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर् मा अमृतम गमय, दीप जलाकर हम उसको चुनौती देते हैं। इसलिए जब जब मानवता का स्वर्ण काल आएगा तो भारत और सनातन का स्वर्ण काल आएगा, और तब तब यह दीप जलेंगे। और जब बर्बर आतंक छा जाएगा तो दीप बुझ जाते हैं, जिसे अटल जी की कविता में मैं कहना चाहता हूं, दुनिया का इतिहास पूछता, रोम कहां यूनान कहां है, घर घर में शुभ अग्नि जगाता, वह उन्नत ईरान कहां है। दीप बुझे पश्चिमी जगत के, छाया जब बर्बर अंधियारा, तभी चीर कर तम की छाती चमका हिंदुस्तान हमारा। और वही चमक हमें दिखाई पड़ रही।
जी। साजिद रशीदी, साजिद साजिद रशीदी, क्या आपको लगता है, क्या आपको लगता है कि जो भारतीय संस्कृति है उसका भी ये अमृत काल है? क्योंकि भारतीय संस्कृति के अंदर हमने देखा बीते कई वर्षों के अंदर भारतीय संस्कृति परंपरा जिसका निर्वाह शायद होना चाहिए था वो सत्तर साल तक नहीं हो पाया।
आज इस सरकार में जिस तरह से भेदभाव हो रहा है 2014 से, और ये कहने की बात नहीं है, नफरत जिस चरम सीमा पर है, जिस तरह से आज के युवाओं में नफरत को जहर बनाकर घोला जा रहा है, आज वो कहने के लायक नहीं है।
जी,
पहले ये था कि अगर कोई रास्ते में अकेला आदमी मिल जाता था तो दूसरा आदमी उसको देखकर अच्छा महसूस करता था कि हाँ साहब अब मेरा सफ़र आसान होगा। अब एक आदमी सफ़र कर रहा है साथ में, लेकिन डर रहा है, पता नहीं ये मेरे साथ क्या कर दे, पता नहीं ये मेरे साथ क्या, इसके साथ क्या हो जाए। तो ये नफरत जो ये नफरत जो बोई गई है, ये नफरत जो बोई गई है, ये हिंदुस्तान की संस्कृति नहीं हो सकती।
ये किसकी बात कर रहे हैं, जिक्र किसका कर रहे हैं? जी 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 जी।
हिंदुस्तान की संस्कृति तो ये है कि एक ही घाट पर शेर और बकरी पानी पिए, उस उसको हिंदुस्तान की संस्कृति कहते हैं।
जी, एक ही घाट पर शेर और बकरी पानी पिए। मैं रितेश्वर जी महाराज को पहले ले लूं चालीस सेकंड, फिर मैं आपके पास आता हूं सुधांशु जी। शेर और बकरी एक घाट पे पानी पिए, वही भारतीय संस्कृति है। और भी बहुत कुछ बोला साजिद रशीदी साहब ने, your take sir.
नहीं, शेर और बकरी साथ ही पानी पी रहे हैं यहाँ पर, लेकिन आपको एक बात बता दूं, ये जंगल का कानून नहीं है।
जी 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 जी
जंगल में भी शेर बकरी एक साथ पानी नहीं पीते। ये मानवता का कानून है, संविधान से यहां चलता है, यह संविधान से चलता है।
जी ये तो बड़ी लॉजिकल बात करी, बड़ी लॉजिकल आपने बात करी। मैं आऊंगा, मैं आऊंगा। जुनैद हैरिस, जुनैद हैरिस, ये ये जो एक लॉजिक दिया जा रहा था शेर और बकरी साथ पानी पीने चाहिए, ये तो एक सही बात बोली स्वामी जी ने कि जंगल में भी शेर और बकरी तो साथ पानी नहीं पीते। लेकिन एक बात बताइए, ये देश सनातन आस्था से चलता है, ये देश में सनातन आस्था केंद्र में है, तो इस देश की अगर सनातन आस्था का अमृतकाल होगा तो देश का भी अमृतकाल है ये तो।
देखिए, देखिए, एक चीज़ मैं बताऊं कि ये हमारा जो मुल्क है, इस देश की सबसे बड़ी खुसूसियत अगर कोई कही जा सकती है तो ये है कि विभिन्न प्रकार की आस्थाएं, विभिन्न प्रकार की पूजा पद्धति इस मुल्क में पाई जाती है।
50 सेकंड। जी।
और जाहिर सी बात है, जैसे इस मुल्क को हम कृषि प्रधान देश कह सकते हैं, वैसे ही हम धर्म प्रधान देश भी कह सकते हैं। अब जब ये धर्म प्रधान देश है तो सनातन में जो विश्वास रखते हैं ये उनके लिए भी आप कह सकते हैं कि बहुत अच्छी बात है। उसकी अकॉर्डिंग ये मुल्क राष्ट्रीयता और मानवता की ओर आगे बढ़े और उसका ख्याल रखे, और जो दूसरी आस्थाएं हैं उनके लिए भी बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये तो अपने अपने समझ की बात है, हमें अपने भीतर महसूस करना चाहिए कि हमारी आस्था के अनुसार हम राष्ट्रीयता और मानवता के नाम दे क्या रहे हैं।
जी जी जी।
अगर हम शांति दे रहे हैं बहुत अच्छी बात, और अगर नहीं दे पा रहे हैं तो बहुत अफसोस की बात है।
जी जी। जी। आपने 8 सेकंड ऊपर लिए। सुधांशु त्रिवेदी रिप्लाई।
शेर और बकरी पे मैं एक बात कहना चाहूंगा कि बहुत बड़े पत्रकार हैं मार्क टिली, बीबीसी के, लोगों ने नाम सुना होगा, 26 साल भारत में रहे। उन्होंने 2019 में लिखा है कि उन्होंने 26 साल दिल्ली के निजामुद्दीन एरिया में गुजारे, जहां पर एक तरफ हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह थी और उसके सामने तबलीगी जमात का ऑफिस।
यस
और ये मार्क टली का कहना है, दुनिया का कोई दूसरा देश होता तो दोनों एक साथ नहीं रह सकते थे। 26 साल में बड़े से बड़े मुस्लिम देश में एक तबका दूसरे को खत्म ही कर देता, परंतु यह भारत है, उसके लिए उन्होंने शब्द प्रयोग किया, जहां के मुस्लिम लकीएस्ट हैं, यानी सर्वाधिक भाग्यशाली हैं, क्योंकि वो अपने मजहब में जैसे चाहें वैसे इबादत कर सकते हैं। यह है कि शेर और बकरी साथ रहते थे।
रशीदी साहब, तो इसका मतलब है ये सनातन आस्था का जो अमृतकाल है, ये आपके लिए भी सनातन आस्था अमृतकाल है, क्योंकि इसमें तो सब प्यार से रह रहे हैं, आपके लोग भी प्यार से रह रहे हैं।
एक चीज तो मैं आपको आपकी आपकी बात का एक पहले जवाब दे दूं।
आपको तो तारीफ करनी चाहिए नरेंद्र मोदी की।
आपने पहले इनसे प्रश्न पूछा है कि ये आस्था से चलता है देश, सनातन आस्था से चलता है। ये सनातन आस्था से नहीं चलता, ये संविधान से चलता है देश।
बिल्कुल संविधान से चलता है, लेकिन सर मैंने बोला सनातन आस्था इस देश की केंद्र है, सनातन आस्था इस देश का केंद्र है।
ये आपने आप करेक्ट कर लीजिए, ये आप करेक्ट कर लीजिए, अब सुन लीजिए, आप सुन लीजिए। नहीं नहीं नहीं, केंद्र भी नहीं है, संविधान है इसका केंद्र, उसको भी फिर करेक्ट कर लीजिए आप।
जी जी, आप अपनी बात को रखिए, मैं अभी करेक्ट करूंगा, एक ही साथ करता हूं सब कुछ करेक्ट करिए।
कोई इसको कह नहीं सकता कि केंद्र है। हाँ कर लीजिए इसको। दूसरी बात, जैसे अभी जैसे अभी अभी सुनिए, इसको दिल पर मत लीजिए, जो बात है सो करेक्ट कर लें।
काफी हिस्टोरिकल गलतियां करेक्ट होती जा रही हैं अभी। जी जी ना, मैं बिल्कुल दिल पे नहीं ले रहा, दिल पे लेता तो कैसे खड़ा होता सर।
मैं भी करूंगा, अगर मैं अगर मैं गलती करूंगा मैं भी करेक्ट करूंगा, उसको दिल पर मत लीजिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बोलिए,
अभी सुधांशु जी ने कहा, मैं मानता हूं इनकी बात, लेकिन सुधांशु जी एक बात का जवाब दे दीजिए। जहां चालीस आदमी मिलकर, दस आदमी मिलकर एक आदमी को सरेरा सड़क पर मार देते हैं मॉब लिंचिंग करके, क्या यही सनातन है?
ठीक है। जी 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 ठीक है, मैं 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 विषय विषय पे आता हूं,
क्या यही सरकार है? आप उस पर आप उस पर आपकी सरकार का,
का भी जवाब दे
विषय पे आता हूं। जी जी जी, क्योंकि अभी आपने बोला सनातन आस्था इस देश का केंद्र
आपकी सरकार का उस पर कोई टेक अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं
एक मिनट,
नहीं है।
आया इसका टेक।
सनातन आस्था इस देश का केंद्र इसलिए है क्योंकि महात्मा गांधी की, महात्मा गांधी आ, महात्मा गांधी का, का जो राजघाट है वहां पर लिखा हुआ है हे राम, इसलिए सनातन आस्था इस देश का केंद्र है।
इनको डर पे भी जवाब दे दूं।
सनातन आस्था इसलिए इस देश का केंद्र है क्योंकि इस देश के संविधान में भी प्रभु राम का जिक्र है, इस देश के संविधान में भी प्रभु राम की तस्वीर है, इसलिए सनातन आस्था उसका केंद्र है।
माफ कीजिए, माफ कीजिए,
एक मिनट, मौलाना साहब
एक सेकंड,
अगर अगर गोडसे, एक सर सर दस सेकंड,
के डर का जवाब दे देता हूं।
गोडसे की बात नहीं हो रही,
जनाब,
अगर गोडसे की गोली से, सुनिए सर, सर सर
यहां जहां राम की बात होगी वहां गोडसे की बात नहीं होगी।
मैं मौलाना
सर दस सेकंड, दस सेकंड,
जी जी
साहब के डर का जवाब दे दूं,
अगर गोडसे की गोली से
जी जी जी,
बोलीजिए।
मरते हुए गांधी जी हे राम कह सकते हैं तो इसका मतलब नहीं कि देश जो है उसी आस्था से चलेगा,
ओके ओके,
एक मिनट, मैं
इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है।
एक देवकी नंदन ठाकुर तीस सेकंड।
फिर करेक्ट कर लीजिए अपने आप को, तीसरी बार वार्निंग दे रहा हूं आपको, फिर
जी जी, देवकी नंदन जी, देवकी नंदन जी एक, ठीक है,
देखिए,
करेक्ट कर लीजिए,
आपकी वार्निंग तो बड़ी खतरनाक होती है सर।
मैं एक मेरी मे,
फिर करेक्ट कर लीजिए अपने आप को।
जी
मेरी एक बात है साहब, शेर और बकरी पाकिस्तान में दिखे क्या आपको? शेर और बकरी बंगला, अभी सुन ले, देखिए अभी मैंने बोला था आपके बीच में सर,
पाकिस्तान कहां से आ गया सर? हिंदुस्तान की बात करो महाराज, हम हिंदुस्तान में बैठे हैं सर, प्लीज हाथ जोड़ के माफी चाहता हूं आपसे, पाकिस्तान की हमसे बात ही ना करो, हम नहीं जानते
हम कर रहे हैं अभी, देखो अब हम वही, हम वो भी कर लेंगे तो वो भी फिर आ... अच्छा हम फिर
अच्छा रशीदी साहब, आप अपने बीच में, आप इसके
पाकिस्तान क्या है,
देखिए
बीच
हमसे तो
पाकिस्तान
आप उनकी बात रखने दीजिए।
हिंदुस्तान की बात करो बस।
देवकी देवकी नंदन जी बोले।
पाकिस्तान वालों को इंटरव्यू ये देते हैं और कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान को नाम न लें।
हाँ।
इंटरव्यू तो मैं अमेरिका को भी दे दूंगा, उससे क्या लेना देना, नहीं उसकी बात मत करो, हिंदुस्तान में बैठ के हिंदुस्तान की बात करो।
हाँ तो फिर हम उसकी भी बात करेंगे। हम जब जब जिस जिस अरे हमारी बात सुनो, शेर और बकरी न तो पाकिस्तान में नजर आते हैं, शेर और बकरी ना बांग्लादेश में नजर आते हैं, शेर और बकरी ना हमें इराक और इत्यादि में नजर आते हैं। लेकिन भारत में अमृतकाल, क्योंकि हम यहाँ बात कर रहे हैं सनातन आस्था का अमृतकाल है, किस लिए है? क्योंकि आज भी 70-75 साल आजाद हो गए, यहां पर आज भी बड़े मजे से हम लोग सब मिलकर, मैं अपने वेदों की पुराणों की कथा कर सकता हूं और ये अपने घर में जाके नमाज अदा कर सकते हैं और स्पीकर पे भी बोलते ही हैं, खूब नमाज देते हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। पर दुर्भाग्य इस बात का है कि अगर किसी के समर्थन को कोई कर देगा और हम उसके सर को तन से जुदा कर देंगे, उसके बाद भी हम ये कह दें कि नहीं हम हिंदुस्तान में ये सब नहीं हो, ये कैसे होगा? अगर हम भाईचारे की बात कर रहे हैं।
जी जी जी, शदाब, शदाब तीस सेकंड, तीस सेकंड, शदाब, शदाब चौहान तीस सेकंड, शार्प थर्टी सेकंड।
मैं महाराज से बड़े शांतिपूर्वक और विनम्रता से एक बात कहूंगा कि पूरी दुनिया की चर्चा भारत में दीपावली के अवसर पर नहीं होनी चाहिए। किस देश में क्या हो रहा है, हमारा डीएनए जो है वो भारत का मूल डीएनए है और किसी को इस पे डाउट नहीं होना चाहिए।
आप तो खुद भी चौहान हैं,
अरे मैं तो ये इसीलिए कह रहा हूं कि मैं तो खुद क्षत्रिय हूं, तो इसी इसीलिए
पर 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 मुसलमानों में क्षत्रिय नहीं होते, मतलब मेरी जानकारी नहीं है, होते तो
मुसलमान होने पे भी गर्व है मुझे, क्षत्रिय होने पे भी गर्व है, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं।
नहीं, पर ये कॉम्बिनेशन मैं समझ नहीं पा रहा। ओके ओके जी जी, पंद्रह सेकंड लीजिए।
और नहीं, टेन सेकंड और दे दीजिए बस मुझे। मैं सिर्फ इस बात को कह रहा हूं कि किसी ने भी उस नारे का, किलिंग का समर्थन नहीं किया, लेकिन जो महिलाओं की इज्जत लूटने वाले लोग हैं उनको बचाने के लिए सुधांशु जी बताएं कि केंद्र सरकार ने बिल्किस के बलात्कारियों को क्यों बचाया।
ठीक ठीक है ठीक है, आपने अपने विषय को रखा, अब आप, आपने अपने विषय को रखा। फोर्टी सेकंड सुधांशु।
आ, देखिए, पहले तो मैं शेर और बकरी पे एक और चीज मुझे याद आ गई। देखिए, संसद भवन के ऊपर जो भारत के राजकीय चिन्ह के शेर थे उसको लेकर लोग कोर्ट गए थे, तो शेर ज्यादा आक्रामक नजर आ रहे हैं, इनको शेर बकरी जैसे चाहिए थे। मगर अफसोस यह है कि अब आप सुनिए, जब शेर बकरी जैसे थे तो मैं मौलाना साहब कह रहे हैं कि साहब चलते हुए डर लगता था।
हाँ, हुआ तो कंट्रोवर्सी हुई थी।
चलते हुए तब डर नहीं लगता था जब चलती ट्रेन में धमाका होता था, चलती बस में धमाका होता था, रेलवे स्टेशन पे लिखा रहता था छूना नहीं बम फट जाएगा। जिस जमाने में वहां लिखा रहता था बम फट जाएगा, देश के हर कोने में।
इन्हें ये कह रहे बगल में बैठा हुआ आदमी डर लगता है अब।
मगर अब सुनिए, जब से बकरी वाले शेर अब शेर हो गए हैं तो वो धमाके होने बंद हो गए हैं कि नहीं? इसीलिए सब शांति से मिलकर रह रहे हैं, सब शांति से होकर रह रहे हैं।
कश्मीरी पंडितों को कब भेजा है?
अब दूसरी, हाँ बिल्कुल जो आपने बात बोली तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, पहले भी कई बार कह चुका हूं, जिस जमाने में इन वो दौर था जब भाजपा का दौर नहीं था तो कौन से इलाके में धमाके नहीं होते थे? गुवाहाटी, हैदराबाद, बेंगलोर, चेन्नई, नागपुर, मुंबई, दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, वाराणसी, चंडीगढ़, कहां नहीं होता था?
अमीश,
आज सिर्फ दक्षिण कश्मीर के तीन जिलों तक रह गया है और चिंता मत करिए, सफाई धुलाई होते होते वहां तक भी उसकी सफाई हो जाएगी।
मालेगांव के आरोपी आपकी सांसद है, मालेगांव के आरोपी आपकी सांसद है।
अच्छा ठीक है, ठीक है, एक सेकेंड रशीदी साहब तीस सेकेंड, रशीदी साहब तीस सेकेंड, फिर उसके बाद जुनैद हैरिस और स्वामी जी।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, मुझे ये तो पता है कि मेरे मेरी बात पे तालियां तो नहीं बजेंगी, लेकिन एक बात का जवाब, लेकिन एक बात का जवाब दे दीजिए।
जी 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 बोलिए, थर्टी सेकेंड, फिर मैं ऑडियंस के पास भी आ रहा हूं। सवाल तैयार रखिए अपने। अरे ताली बजा दो भाई इनके लिए, ताली बजा दो इनके लिए,
नहीं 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 नहीं
ताली बजा दो।
ताली बजा दिया ये आपके लिए।
नहीं नहीं मैं ताली नहीं नहीं मैं, मैं ताली चाहता भी नहीं, मैं ताली चाहता भी नहीं।
अब बोलिए, अब बोलिए, अब बोलिए, बोलिए, बोलिए। नाराज, नाराजगी क्यों?
मैं सिर्फ आपसे अदब के साथ ये कहना चाहता हूँ, आप कह रहे हैं ब्लास्ट होते थे, ठीक है, अच्छी बात है, मुझे भी पता कि होते थे, और बहुत सारे, मैं तो ये कहता हूँ कि जितने फसाद कांग्रेस के टाइम में हुए अब तक इतने फसाद नहीं हुए, लेकिन उससे भी बड़ा जो दर्द है उसको आप ना बोलना चाहते और ना उसका निवारण करना चाहते।
ठीक है, मैं मैं बताता हूं,
वो बड़ा दर्द क्या है कि एक आदमी को रास्ते पर चलकर मॉब लिंचिंग कर दी जाती है, मार दिया जाता है, उसको कैसे रोकेंगे आप?
एक सेकेंड, लेकिन लेकिन व्यूअर्स, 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 एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, व्यूअर्स, क्योंकि दर्द की बात हुई, एक बहुत वायरल वीडियो है, एक बहुत जाने माने आ, आ, सिंगर हैं और वो भजन गायक हैं कन्हैया मित्तल, उनका बड़ा वायरल वीडियो है।
उसको कैसे रोकेंगे आप?
मुझे लगा कि इस मंच के ऊपर उस वीडियो को आज दिखाना आवश्यक है और उसको जरूर आप लोग ध्यान से सुनिए। और मैं व्यूअर्स आपको भी बोल रहा हूं, जो व्यूअर्स उस उस समय बैठे हुए हैं, उस तरफ बैठे हुए हैं, वो अपने टेलीविजन का ऑडियो बढ़ा लें, जो मोबाइल पे सुन रहे हैं वो अपने मोबाइल का ऑडियो बढ़ा लें, मेरा निवेदन है। और जरूर सुने इस 40 सेकंड की क्लिप को। इस 40 सेकंड की क्लिप में बहुत बड़ी बात की जा रही है, एक भावना व्यक्त की जा रही है जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। और मैं यहां पर जो जो लोग बैठे हुए हैं, मेरा उनसे निवेदन है कि इस ऑडियो को, इस वीडियो को ध्यान से देखें। मेरा आपसे भी निवेदन है, 40 सेकंड के लिए सिर्फ।
नाम लिया जाएगा। यह कोई राजनीति नहीं है, ना कभी थी ना होगी। मैं कोई दस साल से नरेंद्र मोदी का नाम नहीं ले रहा, मैं सिर्फ ढाई साल से नाम ले रहा हूं, क्योंकि ढाई साल पहले ही मेरे राम मंदिर का फैसला कोई लेकर आया है। समझना पड़ेगा इस बात को। 500 साल तक राम तंबू में थे, किसी का दिल नहीं दुखा। वो सीता भी रोज राम को पूछती होगी कि राम देश हमारा है, अयोध्या हमारी है, मगर हमारा महल कहाँ है? हमारा महल कहाँ है? सीता कहती होगी कि राम, त्रेता में तो हनुमान था, उसने हमारा राज्याभिषेक करवा दिया, क्या इस कलयुग में कोई आएगा जो हमारा राज्याभिषेक कराएगा? तब राम कहते होंगे, सीता चिंता मत कर, गुजरात से नरेंद्र मोदी आ रहा है जो हमारा करा कर जाएगा।
ये बहुत, ये जो ये जो बाइट है, ये जो स्टेटमेंट है स्वामी जी, ये बहुत कुछ बताती है। और इस देश का एक वो वर्ग है जो कुछ नहीं कहता, जो सड़कों पे नहीं निकलता, जो कोई नारे नहीं लगाता, जो अपनी भावना को शायद व्यक्त भी नहीं करता, जो शायद अयोध्या में और पचास साल कोई दिए ना जलाता तो वो नहीं बोलता हमारे लिए दिए जलाओ, वो नहीं बोलता, उसे बोलने की आदत ही नहीं रही। लेकिन शायद अब उसको लग, पता लगने लगा है कि हमारी देश की संस्कृति कहां रचती और बसती है।
अमीश जी, अभी मैंने सुना और बड़े भावुक तरीके से बात कही गई। हम जानते भी हैं कि भारत में अयोध्या के लिए, राम मंदिर के लिए जितने वर्ष तक इंतजार करने पड़े, मुझे नहीं लगता कि चाहे वेटिकन हो या काबा वहाँ पर हो या उनके धर्म स्थान हो, कभी वहाँ के लिए कोई इतने लंबे समय तक कोई भी समुदाय इंतजार कर सकता है। भारतीय सनातन परंपरा और भारत की हिंदू प्रजाति हम सब हैं, मैं इनको भी मानता हूं और अगर ये बात करेंगे तो साबित करूंगा कि कैसे हमारा हिंदुत्व जीवन पद्धति है। हिंदू मुसलमान की बात नहीं, वो धर्म की बात नहीं है, बात है हिंदुत्व जीवन पद्धति की। राम मंदिर लेने के लिए यहां की जनता, यहां के लोग कितने प्यारे हैं, इंतजार करते रहे। आपने कहा सड़कों पर कभी नहीं उतरते, वो कभी नहीं उतरते, लेकिन वास्तव में एक व्यक्ति ऐसे आते हैं गुजरात से जिन्होंने भारत में भारतीयता, राष्ट्रीयता और सनातन संस्कृति का पुनर्उद्भव किया है और इसके लिए पूरा राष्ट्र इस महापुरुष के साथ सदा खड़ा रहेगा, आने वाले समय में नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा रहेगा।
जी जी जी, मैं, मैं जी देवकीनंदन जी बोलिए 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 प्लीज बोलिए जी
दस सेकंड, सिर्फ दस सेकंड, सिर्फ दस सेकंड, दस सेकंड। देखिए, अभी आज आपके मन से एक और बात उठा दूं। राम मंदिर के लिए इजाजत मिल गई, कोर्ट ने कह दिया, काशी के लिए भी चल ही रहा है, मथुरा अभी भी बाकी है और अभी भी बकरी घुर्रा रही है। किसकी तरफ? शेर की तरफ। किस लिए? बोले तुम्हें राम मंदिर मिल गया है, लेकिन अभी मथुरा की बात मत करना, अभी काशी की बात मत करना। यह है अमृतकाल। आज भी सनातनी प्रतीक्षा कर रहा है, इंतजार कर रहा है कि हम कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट से ही अपने राम कृष्ण को लेके आएंगे।
जी जी। जी जी, एक एक ये ये बात तो ओके ओके हैरिस साहब कुछ करना चाह रहे हैं। हैरिस हैरिस साहब चालीस सेकंड, then Sudhanshu ji.
आप तालियां चाहे जितनी बजवा लें और बजा लें, ये बड़े शर्म की बात है कि इस मुल्क का धर्म गुरु, धर्म नेता किसी को बकरी कहे और खुद को शेर समझे।
Yeh desh hai hamara में रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, एक अंतराल के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद भी सनातन का ये सबसे बड़ा क्या अमृतकाल है, इस पर आज हम गहन चिंतन, मंथन और चर्चा कर रहे हैं।
राम राम बोलेंगे?
क्यों बोलूंगा मैं राम राम? अरे मैं मुसलमान हूं, फिर मुसलमान किस चीज का मैं?
यहाँ विकृत शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए।
ओके ओके ओके,
आपने कैसे कहा राम राम नहीं बोलेंगे? आपने कैसे कहा राम राम?
आप नफरत सिखा रहे हैं बच्चों को।
हम सिखाएंगे हमारे बच्चे, आप हमसे ऊंचा बोलेंगे, हमसे ऊंचा बोलेंगे आप।
आप बैठिए। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Yeh desh hai hamara का विशेष एडिशन और इस बार हमारी चर्चा का मुद्दा है, इस बार हम संवाद कर रहे हैं क्या सनातन का ये अमृतकाल है। एक रशीदी साहब मेरा पॉइंट है, इस देश के अंदर तो आ, हम जानते हैं कि आ, चाहे वो ईद का मौका हो या फिर उससे उससे पहले का वक्त हो, अब हमने देखा है सेलिब्रेशंस होती हैं और बहुत अच्छी बात है, होनी चाहिए, लेकिन ऐसा क्यों होता था कि रोजा इफ्तार तो होता था लेकिन दिए नहीं जलाए जाते थे? ऐसा क्यों होता था सरकारी खर्चे के ऊपर?
आप मुझे बताइए, आजादी के बाद में देश का कोई प्रधानमंत्री मुसलमान रहा है?
जी। राष्ट्रपति राय।
माइनॉरिटी तो रहा है,
प्रधानमंत्री की पूछ रहा हूं, राष्ट्रपति की नहीं चलती यहाँ, यहाँ प्रधानमंत्री की चलती है। कोई प्रधानमंत्री मुसलमान नहीं रहा, सारे हिंदू रहे। अगर वो अयोध्या नहीं गए, अगर वो केदारनाथ नहीं गए, तो इसमें मेरी क्या गलती साजिद रशीदी की भाई?
बिल्कुल आपकी गलती नहीं है। कौन आपकी गलती कह रहा है?
तो आप इसको बार बार यूं क्यों कह रहे हैं कि साहब सत्तर सालों में कोई नहीं गया, अब जा रहा है।
आपकी गलती किसने बोली?
भाई ये आस्था है, जिसको जाना है जाए, जिसको जाना ना जाए। दूसरी बात, आप अब सुनिए,
अब देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है, ये बात डॉक्टर मनमोहन सिंह ने बोली।
नहीं गलत, फिर गलत कोड कर रहे हैं, फिर गलत कोड कर रहे हैं,
ये डॉक्टर मनमोहन सिंह ने बोली, वो मुसलमान नहीं थे, वो तो सिख थे, वो तो सिख थे, पर बोली उन्होंने।
फिर भाई साहब फिर आप फिर आप अपने आप को करेक्ट कर लीजिए, फिर आप करेक्ट कर लीजिए।
आपको कौन दोष डाल रहा है? आपको कौन दोष डाल रहा है? आपको आदत हो गई है, आपको आदत हो गई है।
उन्होंने कहा था कि देश के संसाधनों पर माइनॉरिटीज का हक है, मुसलमान झूठ, बिल्कुल
नहीं, उन्होंने बोला था मुसलमानों का हक है पहला मुसलमान, ना
मुसलमानों का बोला,
झूठ।
ना ये आपका गलत है।
दिखाइए कहां है, दिखाइए कहां
उन्होंने बोला था मुसलमानों का हक है।
मुसलमानों का बोला।
है,
सुधांशु द्विवेदी,
अभी चेक करिए,
दिखाइए कहां।
आप अभी चेक करिए, तुरंत चेक करिए।
जितने पचासों अखबारों ने लिखा था उसके ऊपर, उसके ऊपर मुकदमा कर दीजिए।
आपसे उम्मीद नहीं सर, आपसे उम्मीद नहीं है ये, आपसे उम्मीद नहीं है ये।
अरे जनाब चेक करिए, उन्होंने मुस्लिमों का बोला।
आप झूठ के साथ नहीं हो सकते, आप झूठ के साथ नहीं हो सकते।
अच्छा अच्छा चलिए, जब अखबारों ने छापा तो
उन्होंने कहा था माइनॉरिटीज का हक,
उन्होंने बोला था मुसलमानों का हक है।
प्रधानमंत्री कार्यालय ने खंडन क्यों नहीं किया?
इसलिए कहा था उन्होंने, और कहा भी इसलिए था चूंकि माइनॉरिटी देश के अंदर किन हालात से, आप सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पढ़ लीजिए। जब आप कह रहे हैं
अच्छा
बिल्कुल सच्चर कमेटी की मैंने रिपोर्ट पढ़ी है, उस पर डिस्कशन भी कई सारे करी
कि मुसलमान दलित से दलित से बदतर जिंदगी जी रहा है, तो अगर
एक मिनट,
है, लेकिन आज सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पर चर्चा नहीं है, आज सनातन आस्था के काल
संसाधन मिल जाए गरीब आदमियों क्या बुराई है, क्या बुराई है?
एक मिनट, एक मिनट,
पर चर्चा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, इस देश के अंदर लोग रोजा रखते नहीं थे लेकिन रोजा इफ्तार की पार्टी करते थे, यानी आप व्रत नहीं रखते लेकिन उसका उद्यापन कर देते हैं।
वो हिंदू थे, ये भी बोल दो कि वो हिंदू थे।
ये कितना इंटरेस्टिंग है। लेकिन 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 वो सब कुछ सेकुलरवाद था। लेकिन अगर अगर अयोध्या में दिए जलाए जाते हैं तो कहा जाता है कि ये फिजूल खर्ची है शासन के पैसों की। अगर अगर कांवड़ यात्रियों पर गुलाब की पखुड़ियां बरसाई जाती है तो फिजूल खर्ची कहा जाता है। और जब काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बनता है तो वहां हिंदू को भी फायदा होता है, वहां मुसलमान को भी फायदा होता है, क्योंकि वहां पर इतना टूरिस्ट जाता है, वहां पर रोजगार बढ़ता है जी। इसका सीधा संदर्भ इकोनॉमी से है। अगर कश्मीर में अब टूरिस्ट कम जाते हैं तो वहां के बाशिंदों को उसका नुकसान होता है। It is a specific, आप कह सकते हैं it is a basic economic common sense. Okay, Devkinandan Thakur ji, thirty second and Shadab Chauhan.
Amish ji, वो अमृतकाल सनातन का नहीं हो सकता जहां पांच लाख से ज्यादा कश्मीरी पंडितों को मार के भगा दिया गया हो, मार दिया हो, उनकी बहन बेटियों की इज्जत लूट ली गई हो और उस समय देश में तथाकथित कुछ धर्माचार्य नहीं बोले हो, पॉलिटिशियन नहीं बोले हो। पहली बात। दूसरी बात, आज जब हमारा प्रधानमंत्री, आप, आप कह रहे थे वो प्रधानमंत्री हिंदू रहे, वो हिंदू नहीं रहे, उनकी मेंटलिटी हिंदू नहीं रही होगी, क्योंकि उनको केदारनाथ जाने में डर लगता था, उन्हें मथुरा जाने में डर लगता था, उन्हें किसी भी तीर्थ में जाने में डर लगता था। मुझे गर्व है कि आज मेरा प्रधानमंत्री ऐसा है जो टोपी नहीं पहनता लेकिन रिस्पेक्ट करता है सबकी। लेकिन वो लोगों को धिक्कार है जो हिंदू होकर भी टोपी पहनकर सिर्फ इसलिए चले जाते हैं कि मुझे वोट चाहिए, मुझे ऐसा नेता नहीं चाहिए, मुझे ऐसा शासक नहीं चाहिए।
जी जी जी, शदाब चौहान,
मैं स्वामी जी ने कहा कि हमारी, हाँ मैं मैं उसी पे आ रहा हूं।
अब आप भी तो क्षत्रिय थे, आप भी तो क्या हो गए?
स्वामी जी ने कहा कि स्वामी जी ने कहा कि हमारी जीवन पद्धति हिंदुत्व है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा।
जी जी, तीस तीस सेकंड, फिर सवाल तैयार रखिए जी।
सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू शब्द का प्रयोग किया था। और रही बात यह है कि हिंदुत्व और सनातन का कोई मेल नहीं है।
हिंदू और हिंदुत्व एक है।
नहीं
अच्छा, फल और उसका रस अलग हो सकता है, बताइए।
नहीं, उसका जवाब दे रहा हूं,
सूर्य और उसकी रोशनी अलग हो सकती है क्या? नहीं हो सकती।
वजह बता रहा हूं मैं।
जल और उसका जल और उसकी शीतलता अलग हो सकती है? नहीं हो सकती।
चलिए, आप
हिंदू और हिंदुत्व एक है। मैंने बड़े बड़े धर्माचार्यों से बात करी, स्वामी अवधेशानंद गिरी जी से बात करी, हिंदू हिंदुत्व के ऊपर मैं राय, अब इससे बेहतर कोई पैनल नहीं हो सकता हिंदू हिंदुत्व में बात करने के लिए।
आप आपकी ये विचारधारा नहीं, मेरी बात पूरी नहीं, नहीं, टाइम से मेरी बात पूरी हो जाए। नहीं, आप जवाब सुन लीजिए, उसके बाद कहिएगा।
ये राहुल गांधी ने एक थ्योरी रची, उसमें मत ट्रैप होइए।
राहुल गांधी को हम, राहुल गांधी से पहले मैंने आपको उस दिन भी कहा था कि जब हमने राहुल, हमने कहा, बिल्कुल जवाब पूरा सुन लीजिए हमें।
अच्छा, राहुल गांधी आपको फॉलो कर रहे हैं, बहुत बढ़िया।
स्वामी जी ने और आप सब लोग एक चीज कहने का प्रयास कर रहे हैं कि आस्था आस्था, देश आइडिया ऑफ इंडिया से चलेगा, आस्था से नहीं चलेगा।
Idea of India is, idea of India is, okay okay, what is idea of India?
संविधान में अगर श्री Ram की फोटो है तो संविधान में टीपू सुल्तान की भी फोटो है, टीपू सुल्तान की फोटो है।
Okay, let's debate on this.
और मेरी आस्था यह है, नहीं मेरी आस्था यह है कि सबको मुसलमान पैदा होता है।
What is idea of India? आप आइडिया ऑफ इंडिया पे डिस्कशन चाहते हैं, ठीक है ना भाई? आइडिया ऑफ इंडिया पर, अच्छा ठीक है, Sudhanshu Dwivedi, idea of India, idea of India, तीस सेकंड।
एक मिनट, इस देश की, इस देश का संविधान, सब संविधान सेकुलर इसलिए है क्योंकि इस देश की आस्था सनातन है।
मेरा क्वेश्चन ये था सर से कि जैसे सर ने बोला कि मानवता से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, तो हमारा धर्म ही हमें मानवता नहीं सिखाता क्या?
ओके, बड़े अच्छा पॉइंट है कि आ, हमारा धर्म हमें मानवता नहीं सिखाता क्या?
जैसे मौलाना जी ने अभी बात की थी भय की और मॉब लिंचिंग की, मैं अयोध्यावासी अभी अभी की बात करूंगा, ना ही पुरानी करूंगा ना ही आगे की करूंगा। हमारी खुद की दुर्गा पूजा में मुसलमान हमारी अपने त्यौहार में निकालने के लिए दुर्गा पूजा में दुर्गा माँ की झांकी निकलती है, उसमें हमारी क्या कहते हैं कम्युनिटी को मार दिया जाता है। और वहीं जहाँ पे लिखा गया है, it is written in fifteen eight, पंद्रह सौ आठ में जो गिराई गई थी बाबर मस्जिद, it is written कि वो मंदिर तोड़ के बनाई गई है, उसे तोड़ने पर भी हमारी मौत होती है, हमारा त्यौहार सेलिब्रेट करने पे भी हमारी ही मौत होती है, तो उसमें मॉब लिंचिंग किसकी होती है?
जी जी जी
सुनिए, सुप्रीम कोर्ट ने, सुनिए सुनिए,
अच्छा अच्छा, एक सब आप लोग बोलेंगे तो
कोर्ट ने माना ही नहीं कि मंदिर गिराया गया।
सुप्रीम कोर्ट ने साबित कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा है कि मंदिर तोड़कर कोई मस्जिद नहीं बनाई गई।
जुनैद जुनैद हैरिस अपनी बात को रखें। जुनैद हैरिस
देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस बच्ची ने जो सवाल किया था मानवता के हवाले से, बिल्कुल सही कहा, मानवता से बड़ी कोई चीज़ नहीं हुआ करती है। अभी गुजरात में रेपिस्ट को, बिल्किस बानो के रेपिस्ट को जब अदालत ने छोड़ा, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं, कौन लोग थे जिन्होंने उनको फूल माला से उनका इस्तकबाल किया। मैं ये कह रहा हूं कि कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को भगाने वाले भी मुजरिम और गुजरात के ये भी मुजरिम। मैं साथ हूं उन लोगों के जो लोग अपना घर छोड़ करके यहां पर है। मैं मुस्लिम नेताओं के साथ जाकर के बात करने को तैयार हूं जो
जी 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 जी
मानवता पे
मुसल जो, जिन मुसलमानों ने
जी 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 दस दस सेकंड, दस सेकंड,
बच्ची,
कश्मीरियों को हटा रखा है।
जी जी
आपने जो क्वेश्चन
मानवता की मैं ये बात कर रहा हूं, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, सबके साथ समान बर्ताव किया जाए, जो कि नहीं हो रहा
देखिए,
ये समा ठीक है,
है। आपके यहां ये नहीं है, इसको मान लीजिए।
आज मैं बता देता हूं,
क्या क्या कह रहे हैं आप?
आपके यहां नहीं है, नहीं है,
हमारे यहाँ नहीं है हिंदू और मुसलमान में समान भारी।
आज मैं बात सुनिए
नहीं
ये कैसे नहीं है भाई?
सुनिए सुनिए सुनिए, मैं बताता हूं,
है, इसे मान लीजिए। मैं
ये कैसे नहीं है भाई?
मैं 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 बताता
वो बताना चाह रहा हूं, आइए मैं बता रहा हूं।
ये कंट्रोवर्शियल है, ये कंट्रोवर्शियल है।
हूं, ये
नहीं कैसे नहीं है?
कंट्रोवर्शियल, अरे
देखिए
एक सेकंड रुकिए रुकिए, अब जवाब, इसका जवाब, अब मुंह में आपने हाथ डाला, जवाब आएगा, इसका जवाब आएगा।
बिल्किस, आप आप आइए आइए मैं बता रहा हूं।
देखिए मेरी बात सुनिए। पहले इस बच्ची ने ये कहा कि मानवता धर्म, मेरे सनातन धर्म से ज्यादा अच्छा मानवता कोई नहीं सिखा सकता, ये याद रख लीजिए। सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया। लेकिन मेरे यहाँ राम इसलिए आते हैं कि अगर कोई रावण खड़ा हो और मेरी संस्कृति को मिटाने का काम करे और मेरे शांति के मार्ग में चलने से रोके तो उसको मारने के लिए रावण भी बनते हैं। इसलिए गुरुक्रम की आवश्यकता है। इसलिए ऐसे
जिहाद करोगे आप? आप जिहाद करोगे?
मेरी बात सुन लीजिए, हम सब थोड़ा अब हम टीवी चैनल पे हैं, हम बताएंगे।
नहीं, जिहाद करोगे? नहीं नहीं, आप जैसे चीख के बोल रहे हैं, जिहाद करोगे?
अरे हम
धर्म गुरु से यह उम्मीद नहीं की जा सकती।
नहीं बात अपनी रख रहे नहीं, अपनी बात रख रहे हैं वो।
अब मैं, आप मुझे बोलने नहीं दे रहे, आप मुझे, अरे मैं धर्मगुरु ही हूं।
आप जैसे, आप धर्म गुरु हैं साहब, आप आराम से नरमी से बात कीजिए, प्यार से।
नहीं तो इनको आप
ये मानवता
अच्छा सुनिए,
नहीं नहीं एक
है,
अच्छा अच्छा सुनिए,
सेकंड,
ये मानवता है जिस तरह मुंह बना के आप बात कर रहे
अच्छा मैं,
नहीं बात
हैं।
मैं किस
नहीं है बके,
धर्म
डरे हुए हैं भाई,
आप आप जिस
गुरु ये मानवता है
हिंदू धर्मगुरु से ऐसे बात कर रहे हो, डरे हुए।
नहीं, ये मानवता है आपकी, ये मानवता है आपकी।
डर दिखाई पड़ रहा है जनाब, डर दिखाई पड़ रहा है।
देखिए देखिए
मेरा
कैसे हड़का के
ये आपको लग रहा है बराबर का
सनातन धर्म यानी
बात कर रहे हैं, कैसे
दर्जा नहीं है, आपको हैरिस साहब लग रहा था
यानी मुस्लिम
बेअदबी से बात कर रहे हैं
बराबर का
धर्म कुछ नहीं है,
और डरे हुए हैं।
दर्जा नहीं है, ये
ईसाई धर्म कुछ
देखिए,
बराबर का दर्जा नहीं है।
नहीं है, सिख धर्म कुछ नहीं है।
मैं आपको बता दूं, ये अभी भी अभी भी नहीं बोलने दे रहे हैं, यही अभी भी नहीं बोलने दे रहे हैं।
ये अहंकार छोड़ दीजिए जनाब।
और यही सनातन है कि हम आराम से अभी भी सुन रहे हैं।
हाँ,
अगर हम पाकिस्तान में होते तो टीवी स्टूडियो में क्या होता ये आप सब जानते हैं, ये सब जानते हैं।
फिर पाकिस्तान, पाकिस्तान की बड़ी तारीफें करते हैं, पाकिस्तान में बड़ी तारीफें करते
इसलिए ये सनातन का अमृतकाल है,
जी जी
हैं भाई।
सनातन का अमृतकाल है।
अच्छा, ये इन्होंने पॉइंट रखा, आप भी कहना चाहते हैं, इन्होंने पॉइंट रखा, जुनैद हैरिस ने बात रखी।
चलिए सुनिए शादाब साहब, शादाब साहब, अगर पाकिस्तान में नहीं केरल में होते तो फादर जोसेफ की तरह हाथ काट दिया गया होता।
पाकिस्तान बड़ा याद आ रहा है।
इसका मतलब यह है कि अदालत का आपको विश्वास नहीं है, केरल में इंसाफ नहीं होता।
अच्छा, एक, ये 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 मैं आपकी हैरिस साहब एक सेकंड सुनिए सुनिए सुनिए, ये ये संवाद सुनना बड़ा जरूरी है व्यूअर्स, आपके साथ भी ये मेरा संवाद है।
मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल।
हैरिस साहब ने एक बहुत अच्छी बात बोली, आपने उन्होंने बोला कि यहाँ हिंदू और मुसलमानों में बराबरी नहीं है और एक डिफरेंस किया जाता है। सही कह रहे हैं, डिफरेंस किया जाता है। यहां अपने ईस्ट के मंदिर के लिए 50 साल का इंतजार किया जाता है, ये डिफरेंस है और कोई सेकुलरिज्म का सूरमा बोलता नहीं है, ये डिफरेंस है। इस देश के अंदर ये डिफरेंस है कि इस देश के अंदर इस देश के अंदर आजादी को 70 साल हो गए, 75 साल हो गए इस देश की आजादी को। मैं मानता हूं अयोध्या के अंदर रामलला का जो मंदिर था, वहां पर जो एक एक विवादित ढांचा था उसको लेकर विवाद था, लेकिन सरयू के तट पर तो कोई विवाद नहीं था। वहां दिवाली के दिन दिए क्यों नहीं जलाए जा सकते थे, जबकि रोजा इफ्तार हो सकता है, दिवाली पर दिए क्यों नहीं जलाए जा सकते थे? किसी शासन ने उसके बारे में क्यों नहीं सोचा? मैं आपकी बात से एग्री करता हूं कि हां डिफरेंस था, लेकिन अब सबको बराबर की नजर से देखा जा रहा है। आप रोजा इफ्तार भी करिए तो दिवाली के दिए भी जलेंगे, केदारनाथ का विकास भी होगा।
कहाँ करा रहे आप? करा रहे सवाल से बंद करा रहे रोजा
अमीश,
एक
कहाँ होता है?
अमीश जवाब,
सेकेंड, एक सेकेंड
देखिए ऐसा,
अमीश,
सर, फिर सुधांशु जी।
एक मिनट, देखिए पहली बात तो मैं ये बता दूं कि रोज़ा इफ्तार हो चाहे दिवाली का दिया हो, मैं इनमें से किसी का मुखालिफ नहीं हूं, लेकिन इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क, अब मुझे बोलने दिए, मुझे बोलने दें, इस मुल्क के अंदर अगर इफ्तार को किसी ने रोका है तो वो भी मुस्लिम राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने रोका था, किसी और ने नहीं रोका था कि इफ्तार नहीं होगा, इसको राष्ट्रहित में लगाया जाए इस पैसे को।
पर हुआ ही नहीं ना दिवाली का दिया तो। दिवाली का दिया तो पांच साढ़े पांच साल पहले हुआ, जब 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 योगी आदित्यनाथ की सरकार आई यूपी में।
मैं आपको एक चीज बता दूं, मैं खुद कहता हूं कि इस तरह के जो धर्म की चीजें हैं व्यक्तिगत रूप में लोग करें, राष्ट्र का पैसा राष्ट्र के निर्माण के लिए लगना चाहिए, इधर उधर नहीं लगना चाहिए।
अच्छा एक बात बताइए, सारे मंदिरों का सारे मंदिरों का पैसा कहां जाता है?
लेकिन अपनी अपनी आस्था के अनुसार लग,
सारे मंदिरों का पैसा कहां जाता है बताइए?
मैं तो कह रहा हूं आप,
और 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 बताइए चर्च और चर्च मस्जिद का पैसा कहां जाता है बताइए आज इस देश को,
मस्जिद में इतना
मैं मैं, मैं मस्जिद
इस देश को पता होना चाहिए।
पैसा होता ही नहीं,
में मस्जिद में भाई पैसा नहीं
बताइए
मस्जिद में इतना पैसा
होता,
बताइए कहां
होता ही नहीं,
मस्जिद
जाता है?
एक मिनट
में पैसा ही नहीं होता,
मस्जिद में
मैं बता रहा हूं।
सुधांशु जी,
मस्जिद में पैसा दिया जाता होता ही
पैसा ही नहीं होता,
देखिए, पहली
मंदिर
नहीं है,
बात,
का पैसा सरकार के
मंदिरों की तरह
पहले इनकी
पास जाता है, शासन
कोई पैसा नहीं
बात का
के पास जाता है,
होता।
ये प्रश्न पूछना चाहिए, आप बहुत अच्छा प्रश्न पूछ रहे हैं।
जवाब दे देता हूं। इन्होंने कहा कि डॉक्टर कलाम ने,
अरे मैं पूछ रहा हूं, मैं कह रहा हूं मस्जिद में पैसा ही नहीं
कहां जाता है?
डॉक्टर कलाम ने,
क्यों
होता।
होता ही नहीं है, नहीं होता इतना।
क्यों एक बार बताइए, अजमेर शरीफ में चढ़ावा नहीं चढ़ते, कहां जाते
हाँ नहीं होता। अरे
एक मिनट, एक मिनट,
हैं वो?
अजमेर मस्जिद नहीं है, अजमेर मस्जिद नहीं है
कहां कहां? मैं कहता हूं किसी भी धर्म स्थल पर, मैं मानता हूं वो मस्जिद नहीं है, लेकिन किसी भी धर्म स्थल पे जो जो मुसलमानों का
अच्छा दरगाह कुफ्र है कि नहीं?
जी।
दरगाह का दरगाह है उसका पैसा कहां जाता है? इस देश को बताइए, इस देश में सेकुलरिज्म के नाम पर दरगाह का पैसा तो तो तो
मैं आ, मैं क्या बताऊंगा, ये तो गवर्नमेंट हिसाब रखेगी ना।
मैं
हर जगह का पैसा
नहीं जाएगा सरकार को, लेकिन
मैं
देश निर्माण में जाना चाहिए, हर जगह का पैसा देश निर्माण में,
चर्च का पैसा नहीं जाएगा सरकार को, लेकिन इस देश में एक एक मंदिर के पैसे सरकारों को चले जाते हैं। ये बात
मेरा एक
हर हर जगह का
सत्य है, बड़े
सवाल, मेरा एक सवाल,
पैसा देश निर्माण में जाना चाहिए।
बड़े मंदिर के अंदर।
मेरा एक सवाल,
ये तो प्रधानमंत्री पे सवाल कर रहे हैं,
बिल्कुल सवाल है
एक मिनट,
मंदिरों के पैसे पे कब्जा कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, ये तो बड़ा अपमान है।
सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी,
इन्होंने एक सेंटेंस बोला कि डॉक्टर कलाम ने बंद किया था, शायद इसीलिए डॉक्टर कलाम के नमाजे जनाजा में कोई सेकुलरिज्म का सूरमा नहीं गया।
नहीं भाई, ऐसा
कौन नहीं गया,
बताइए कोई सेकुलर
मत कहिए।
कौन नहीं गया?
नेता गया?
आप
अरे कौन नहीं गया?
डॉक्टर
आप आप हमें अनुमति
लाखों लाख लोग थे वहां, लाखों लाख लोग थे वहां सर,
कलाम के डॉक्टर कलाम के मेमोरियल में आपने कितने सेकुलरिज्म के चैंपियनों की फोटो देखी है?
अरे लाखों लाख लोग थे वहां।
देखिए मैं आपको बता दूं, मुसलमान
नहीं दिखते थे। अब दूसरा बताता हूं
एक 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 करके,
मुसलमान माफ कीजिएगा,
जो अंतर था, अपने अपने टाइम पे,
एक एक करके, एक एक
मुसलमान
अपने अपने टर्न पे,
एक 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 एक
मेरा एक सवाल सुनिए,
अपने अपने टर्न पे अब बताता हूं।
मैं पूरा मौका दूंगा आप लोगों को, पूरा मौका दूंगा।
एक सवाल
हिंदू धर्मों के मंदिरों से सरकार पैसा लेती है। उत्तर प्रदेश सरकार में बाकायदा धर्मार्थ कार्य विभाग है जो पैसा लेता है, और जो मंदिरों से लिए पैसे से अगर मंदिर में बनता है तो कहते हैं क्यों बनाया जा रहा है।
नहीं, क्यों बनाया जाएगा?
और सुनिए, मगर मगर आप अपने टर्न में बोले, मगर टैक्स पेयर के पैसे से हज सब्सिडी दी जाती थी, हज हाउस बनता था तो कोई समस्या नहीं,
नहीं, कोई नहीं कहता, जो कहता है गलत कहता है। नहीं, मैं बता रहा हूं,
अमीश
कब्रिस्तान को तीन तीन सौ करोड़ दिए जाते थे तो कोई समस्या नहीं, जबकि आपके इस्लाम के मजहब के हिसाब से तो काफिरों का पैसा था
अमीश
नहीं, एक
भाई।
अमीश अमीश
सरकार में तो नब्बे
बात एक बात मैं बता दूं,
एक जवाब दे दूं।
परसेंट काफिर थे, काफिरों के, इसीलिए
ये देश हमारा है,
एक एक जी जी फिर रशीदी साहब।
और इसीलिए वक्फ बोर्ड की ताकत इनके पास थी। और अंतर एक बता देता हूं, सिर्फ एक एक घटना देखिए, एक ही घटना, एक मिनट पूरी बात बता दूं सर, सर पूरी बात कर लूं, केवल हम सब का देश कितना बराबरी का था बता देता हूं।
ये ये देश हमारा है, काफिरों का और मुसलमानों का नहीं है, हम सबका देश है ये।
एक ही साल 85 86 85 में शाहबानो केस आता है, भारत सरकार यह निर्णय लेती है कि मामला मजहबी है तो एक औरत को शायद 80 रुपए या 100 रुपए जितना भी उस समय तय हुआ था वो नहीं देना है, क्योंकि मजहब के मामले में सरकार कुछ नहीं बोलेगी, जो धार्मिक आस्था होगी वो तय करेगी।
आप आप इस पर मुझसे क्वेश्चन कर लें, आप इस पर बात कर लें
और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को लाकर शरिया के पक्ष में पलट दिया जाता है। ठीक, अगर सरकार का यह स्टैंड था कि ठीक है
अमीश
भैया।
भारत का स्टेट ऑफ इंडिया कभी इंटरफेयर नहीं करेगी, अगले साल उन्नीस सौ छियासी में क्या कहते हैं, राम मंदिर पर नहीं, ये तो साबित करना पड़ेगा राम थे कि नहीं, यही अयोध्या थी कि नहीं, कोर्ट में साबित करो, सबूत के साथ साबित करो, और अरबी फारसी से लेकर संस्कृत तक के डॉक्यूमेंट के साथ साबित करो।
शरी
वाह भाई वाह, एक के लिए यह कानून, दूसरे के लिए यह कानून, कितनी
जी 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 जी
एक चीज एक
बराबरी थी,
रशीदी साहब, रशीदी साहब,
चीज अगर अमीश
कितनी बराबरी थी इस देश
रशीदी साहब
जी अगर आप आ
में।
काफी देर से, रशीदी साहब को वापस चालीस सेकंड बोलिए रशीदी साहब।
जाएं तो मैं बता जवाब दे दूं।
एक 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 करके अच्छी चर्चा हो रही है।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, मैंने मैंने पहले भी ये बात कही, मैं अब फिर कहता हूं, जिनको आप कह रहे हैं कि राम के ऊपर प्रश्न किया है, वो मुसलमान था क्या?
हाँ, सैयद शहाबुद्दीन, इमाम बुखारी, मोहम्मद अली जिन्ना, अरे सुनिए अभी असदुद्दीन ओवैसी, अकबरुद्दीन ओवैसी, शौकत अली, अरे क्या क्या बोल रहे हैं।
कौन? सरकार, सरकार ने किया था ये सवाल, कांग्रेस सरकार ने किया था सर। अरे सर झूठ मत बोलिए, अरे सर सरकार ने, हाय देखा, झूठ मत बोलिए सर, झूठ मत बोलिए ये, अरे यार बोलने दो हरीश भाई, बोलने।
बाबरी मस्जिद मेरे दिल में है, शफीकुर रहमान पर।
ये नए लोगों ने बनाया था, माफ कीजिएगा, लेकिन फिर भी जो फैसला हुआ हम उसे स्वीकार करते हैं।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, आपका पॉइंट क्या है ना? मैं मैं समझ, आप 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 कह रहे आप कह रहे हैं कि इसका कोई प्रूफ नहीं है कि राम अयोध्या में, आपको भगवान राम के पैदा होने का प्रूफ चाहिए, तो फिर क्या कह रहे हैं आप?
कोई प्रूफ नहीं, नथिंग। नहीं नहीं, हमें नहीं चाहिए, हम स्थान की बात कर रहे हैं जो कि हम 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 कह रहे हैं कि तुलसीदास से बड़े, तुलसीदास से बड़े हम हिंदू नहीं मानते।
तो स्थान क्या मतलब है आपका? अयोध्या में रामलला विराजमान है, थे और सदैव रहेंगे। अयोध्या में राम रामलला विराजमान थे, हैं और सदैव सदैव रहेंगे।
तुलसीदास से बड़े हिंदू नहीं होते।
आप आप इस देश का इतिहास बदल देंगे?
मैं तुलसीदास आस्था नहीं,
आपकी आस्था है, ये आपकी आस्था है, नहीं नहीं देश की आस्था नहीं है, देश की आस्था नहीं, आपकी आस्था है, और आपकी आस्था आपको मुबारक है।
आपकी आस्था नहीं, इस देश की आस्था है। 135 करोड़ हिंदुस्तानियों की आस्था है।
सुन लीजिए, टेन सेकंड दीजिए। नहीं मैं
अभी सबको बराबर का दर्जा चाहिए था।
नहीं
राम, भगवान राम, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनका हर कारज मर्यादा के साथ संपूर्ण होता है।
अमीश अमीश
उन भगवान राम को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने विराजमान करा और उस उसके बाद भी ये कहते हैं कि सबूत लेके आओ कि रामलला वही विराजमान थे।
भैया जब वो तुलसीदास ने रामायण, जब तुलसीदास ने रामचरितमानस को लिखा, जब तुलसीदास ने रामचरितमानस
कैसे साबित करोगे?
देवकीनंदन जी,
मंदिरों का पैसा अभी हम महाराष्ट्र में, मुंबई में, थाने में, नहीं मैं एक सेकंड मेरी बात सुन लो आप।
नहीं राम, राम के ऊपर, पहले प्रभु राम के ऊपर। जी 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 जी,
मंदिरों का पैसा जब से आजादी हुई है इस हमारे देश की, तब से उसका दुरुपयोग ही किया गया सरकार के द्वारा। हम चाहते हैं कि उस पैसे से गुरुकुलम बने और भारत की संस्कृति जो बच्ची पूछ रही थी वो आगे बढ़े, पहली बात। दूसरी बात सुनिए, एक और बात, ए, एक ताली नहीं, एक सेकंड। जब ईद आती है तो ये हमसे सुनना चाहते हैं ईद मुबारक, पर जब दीपावली आती है तब हमसे कोई राम राम करने नहीं आता। अगर बराबरी का मामला चाहते हो, अरे, अरे सुनिए
मैं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं आपसे, अरे मैं
अच्छा एक सेकंड
ना,
कर रहा हूं, मैं
एक सेकंड एक सेकंड,
अरे सुनिए ना, अब देखो बोलने नहीं देंगे
कर रहा हूं,
राम
बड़ी बात।
मैं कर रहा हूं ना।
राम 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 के ऊपर।
मेरा मानना है गंभीर Debate में इस प्रकार के बातों को कहने से बचना चाहिए जो जुनैद हारिस साहब बोल दिए।
हम ये राम राम जिसकी जो आस्था है वो करे।
अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका भी जन्म जिस कमरे में हुआ था, कागजी दस्तावेज छोड़ दें तो क्या सबूत है कि वहां हुआ था? बताइए, सबूत बताइए ना, सिर्फ कागज पे ही तो लिखा है ना।
आप तो राम का मांग रहे हैं, वो आपका मांग रहे हैं भैया।
नहीं नहीं नहीं, मैं सबूत नहीं मांग रहा हूं।
और सुनिए, मजेदार बात सुनिए, एक अब एक पूरी बात
मैं अब सुन, अब आपने सवाल किया तो
अब आप पॉइंट अपनी
पूरी बात कर
मुझे बोल,
बात को रख ले फिर अब।
पूरी बात कर लूं। देखिए साहब, मजेदार बात जानते क्या है, जो कहते थे कि भगवान राम जहां पे विराजमान है उस आधार पे नहीं माना जाएगा, सबूत कागज 500 साल पुराने कागज चाहिए।
जी
और वही सीएनआरसी में कहते थे हम जहां विराजमान है मांग लो, कागज नहीं दिखाएंगे। तो मुझे यह याद आता है कि रामचंद्र कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा कि रामलला तो कागज देंगे, बाकी कोई ना दिखाएगा।
अमीश अमीश अमीश,
आप सुनिए, आपको मैं बता दूं, ये बताइए, दस दस, अब मुझसे उन्होंने सवाल किया ना, सवाल तो मुझसे किया है उन्होंने।
जी जी, साजिद रशीदी, हैरिस साहब, साजिद रशीदी, अन्याय होगा, अब उनको काफी देर से हाथ खड़ा कर रहे हैं वो। ओके ओके जी
देखिए मेरा एक सवाल है, राम मंदिर को छोड़ दीजिए क्योंकि राम मंदिर में Debate भी नहीं है आज। मेरा एक सवाल दोनों धर्मगुरुओं से है, बिल्किस बानो के जो मुजरिम रिहा हुए हैं, उनको जो फूल माला हुई है रेपिस्ट को, क्या आप उसको जायज़ मानते हैं धर्म के एतबार से?
जी
मैंने उसको कंडेम किया है टीवी चैनल पर, आपने शायद सुना नहीं है, चाहे वो बिल्किस बानो हो, चाहे बबीता हो, चाहे
नहीं ना, मैं भी इसमें धर्म जवाब देना चाहता हूं।
उनको सजा होनी चाहिए कि नहीं?
सविता हो, चाहे वो कोई भी हो, आपने सुना होगा।
उनको सजा होनी चाहिए कि नहीं?
उसका कौन समर्थन कर सकता है?
हाँ बिल्कुल। अब सुनिए, अब
नहीं करता मैं।
देवकी नंदन जी,
ठीक है, एक
मैं जवाब देना चाहता
देवकी नंदन जी,
सेकंड, दस सेकंड सुधा।
हूं, अब मैं जवाब देना चाहता हूं,
शेर साहब, शेर साहब बताइए,
अच्छा एक सेकंड,
मैं जवाब दे रहा हूं, सुनिए, मैं जवाब दे रहा हूं,
सेठ साहब के सेठ जवाब देंगे, सुनिए आप,
शेर साहब नहीं नहीं
नहीं सुनिए, मैं जवाब दे रहा
सेठ
शेर साहब बोलेंगे,
हूं, सरकार
साहब के सेठ जवाब देंगे।
नहीं सर, नहीं सर, नहीं नहीं बिल्कुल केंद्र सरकार साहब बोलेंगे,
का निर्णय, मैं जवाब दे रहा हूं। अरे अभी सुनिए ना,
अरे एक सेकंड एक सेकंड एक
शेर
अभी धर्म आने
सेकंड,
साहब बोलेंगे, नहीं सर,
दीजिए, आने दीजिए।
अरे सुधांशु जवाब दे
अरे
शेर साहब बोलेंगे,
रहे हैं, सुधांशु सुधांशु
बैठिए तो सुनिए,
शेर साहब बोलेंगे, ये
आप बैठिए अपनी कुर्सी पर।
बिल्किस बानो,
जो गुर्रा रहे थे बैठे हुए ये बोलेंगे।
कई बार मुझे लगता नहीं मैं इस आपके प्रश्न का उत्तर दूं।
बिल्किस बानो के साथ जिन लोगों ने बलात्कार किया वो चौदह साल की सजा काट के बाहर आए हैं। मगर पूरी बात सुनिए, एक मिनट, पूरी बात होने दीजिए,
बाहर आने के बाद फूल माला, बाहर आने के बाद फूल माला,
एक सेकंड, पूरी बात सुनिए, पूरी बात सुनिए।
पूरी बात होने दीजिए।
बाहर आने के बाद फूल
नहीं
अरे भाई पूरी
माला,
नहीं, एक सेकंड एक सेकंड, सुनिए, बात तो सुनिए।
बात सुनिए, पूरी बात सुनिए।
आपने
आप आप उनको
ओहो,
सवाल पूछा,
आप उनको डिफाइन कर रहे हैं,
अरे भाई बात तो पूरी होने दीजिए। अरे
आप सवाल तो सुनिए।
कमाल हो गए सुधांशु जी।
ये क्या तरीका है भाई? मैं पूछना चाहता हूं, इमराना के साथ भी तो बलात्कार हुआ था और फिर मौलाना ने फतवा दिया था कि वो आज से अपने ससुर ने जिसने बलात्कार किया था, ससुर की पत्नी हो गई और पति की मां हो गई, वो धर्मगुरु था।
नहीं, उसकी तुलना उससे करेंगे आप, अरे उसकी तुलना उससे करेंगे आप। हमने कंडम किया था,
किसी ने मौलाना धर्मगुरु था,
वो धर्म गुरु था, जवाब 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 इस बार इमराना पे जवाब दो
हमने कंडम किया
किसी ने उसके
दो
उसको भी,
खिलाफ किया।
दो, इमराना पे जवाब, इमराना पे जवाब,
हमने इमराना हमने इमराना को भी कंडम किया है,
ओहो, इमराना के मौलाना पर कुछ नहीं
इमराना को जवाब दो, इमराना पे
हमने इमराना
जाना।
जवाब।
को कंडेम किया है,
क्या रखिए? वो कह रहे हमने कंडेम किया, कंडेम में भी कर रहे हैं। जी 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 जी
बड़ा प्रताड़ित जुल्म नहीं हो सकता कि वो बलात्कारी की पत्नी हो गई,
अपने सवाल तैयार रखिए। बिल्कुल बिल्कुल, आखिरी दो मिनट।
मैं राशिदी जी से पूछना चाहता हूं कि आप दिवाली के शुभ अवसर पे अपने घर में दिया जलाएंगे और राम राम बोलेंगे?
नहीं, मैं तो नहीं बोलूंगा भाई, मैं तो नहीं बोलूंगा। क्यों बोलूंगा मैं राम राम? अरे मैं मुसलमान हूं, फिर मुसलमान किस चीज का मैं? मैं आपसे थोड़े कह रहा हूं आप अल्लाह अल्लाह बोलो। कैसी सवाल करते हैं यार आप लोग।
मैं मैं एक चीज बताऊं,
ये है वो देश, ये है वो देश।
अब नहीं, अब
देखिए, ये पढ़ा रहे हैं आप बच्चों को, ये पढ़ा रहे हैं आप बच्चों को, ये नफरत सिखा रहे हैं आप बच्चों को।
नहीं सकते ना नहीं, आप कैसा करेंगे?
ए भैया, ए भैया,
ये नफरत सिखा रहे हैं आप बच्चों को।
आपके प्रश्न का उत्तर हम दे रहे हैं।
सुनिए,
जो हमारी दीपावली पे दीप न जलाए, जो हमारी दीपावली पे राम राम कह के हमें बधाई न दे, हम उसकी ईद पे मुंह मुबारक करने की कोई जरूरत नहीं है। अपने अपने मनाओ, मनाओ, क्या जरूरत है?
ये देखिए, ये देखिए धर्मगुरु, ये देखिए धर्मगुरु, इन्हें कहते हैं धर्मगुरु, जो नफरत सिखा रहे हैं बच्चों को।
अच्छा, शदाब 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 कुछ कह रहे हैं।
अरे आप
आखिरी आखिरी शदाब शदाब
सुन, नहीं
आप
नहीं नहीं, ये गलत है, ये आप नहीं कह सकते।
आपको भी गलत है। आपने कैसे कहा राम राम नहीं बोलेंगे? आपने कैसे कहा राम हम सिखाएंगे हमारे बच्चे, हम सिखाएंगे, राम राम सिखाएंगे।
नफरत सिखा रहे हैं? नफरत सिखा ऐसे धर्मगुरु शर्म आनी चाहिए शर्म आनी चाहिए
आपको, शर्म आनी चाहिए, आपको, शर्म आनी चाहिए। आप सिखा रहे हैं, आपसे ज्यादा कोई नहीं सिखा रहा है, आप सिखा रहे हैं। आप हमसे ऊंचा बोलेंगे, हमसे ऊंचा बोलेंगे आप, आप सिखाएंगे हम धर्मगुरु है, आप सिखाएंगे हमको।
अरे मौलाना साहब,
हमें शर्म आ रही है आपको मौलाना
मौलाना को बोल सकते हो ऐसे?
शर्म है,
इनको बोल रहे हो औकात नहीं है किसी मौलाना के सामने ऐसे बोल रहे हैं।
आप शर्म है,
और आप
सुनिए बड़े ध्यान से, गंभीर चर्चा है।
उन्होंने बेसिक बोला,
सनातन आस्था का अमृतकाल। संस्कृति का अर्थ पहले यहां बैठे लोग जानते हैं। संस्कृति में क्री शब्द है, करना को बोलते हैं, क्री शब्द से धारण करते हैं। जब शुभत्व का कोई आधान करके कोई कर्म करता है तो उसको संस्कृति कहते हैं। प्रकृति को शुभ की ओर ले जाता है तो संस्कृति कहते हैं पर जब कोई विकृत कर देता है, उसको खराब कर देता है तो उसको विकृति कहते हैं।
जी।
यहाँ विकृत शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए।
ओके, आप अपनी दस सेकंड में बात रखिए। दस सेकंड, दस सेकंड।
देवकी जी ने कहा कि जो ये पूजा ना करे या राम राम
पूजा नहीं, उन्होंने बोला, उन्होंने नहीं बोला, उन्होंने नहीं बोली ये बात, उन्होंने नहीं बोली ये बात, उन्होंने बोला जो तुम्हें दिवाली की राम राम ना करे।
नहीं बोला, पूजा नहीं बोला, नहीं बोला, पूजा नहीं बोला।
नहीं, आप दिवाली मनाएं, कोई ईद मनाए, ये दोनों की आस्था, लेकिन आपकी आस्था पे मैं नहीं चल सकता, नहीं
हाँ, बिल्कुल यही बोला इन्होंने, यही तो बोला।
मैं क्यों चलूंगा? देखिए, आप सुनिए, मैंने क्या कहा आपसे, आप सबने सुना, जो मेरी दीपावली में इन्वॉल्व हो मुझे उसकी ईद में मोबाइल क्या जरूरत है, यही बोला ना मैंने।
नहीं चला सकते आप।
हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है सुधांशु, बिल्कुल। देवकीनंदन जी अब शांत हो जाइए, अब आखिर में आपसे कुछ सुनना है। जी जी जी
देखिए, मैं सिर्फ ये कहता हूं, ये दीपावली का पर्व जानते क्या था? जिस दिन भगवान वापस आए थे।
सेकंड, तीस सेकंड,
और उस दिन क्या हुआ था, भरत ने थाली में खड़ाऊं रखकर अपने सगे बड़े भाई का स्वागत किया था। ठीक, यह है राम की परंपरा और एक है बाबरी की परंपरा। औरंगजेब ने सगे बड़े भाई दारा शिकोह का सर काटकर थाली में रख के स्वागत किया था। अब ईद मनाओ चाहे दिवाली, अपने घर में क्या चाहते हो देख लो, राम की परंपरा या बाबर की परंपरा।
जी जी जी, अब आखिर में कुछ सुना दीजिए देवकी नंदन जी, सुनाना तो पड़ेगा।
देखिए अब मैं <laughs> सुना नहीं सकता क्योंकि मैं दूसरे मोड़ पे हूं, पर एक बात अपने सनातनियों से सबसे कहूंगा, जो आपके और आपके कल्चर की रिस्पेक्ट करे आप उसकी रिस्पेक्ट कीजिए, और जो आपकी और आपके संस्कारों की रिस्पेक्ट ना करे, जो आपके धर्मगुरु से कहे इस पे कार्रवाई करो तो उससे कहो कि उस पे भी कार्रवाई करो। क्यों? क्योंकि जो टिट फॉर टैट।
जी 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 जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
एक लाइन कह दूं, एक लाइन, एक लाइन। अंत में देखिए, आचार्य जी ने कहा कि वो दूसरे मोड में है तो मैं मोड चेंज करके बोलता हूं।
ये ये क्या हुआ भाई, हमें
जी
अंत अंत तो
राम लला का धाम बन रहा है और हम खूब सुने ना बचपन में राम जी का भजन, ठुमुक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया, पर जरूरत पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी तो धमक चलत रामचंद्र हालत लंकनिया।
अमीश अमीश।
जी जी जी, फिलहाल ye desh hai hamara को यही समाप्त करते हैं। उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। आप सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आपके घर में उजाला हमेशा आता रहे और आप कामयाब हो, तरक्की करें। नमस्कार, शुभ दीपावली।